हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए कुछ ऐसे यूज़फुल tips and tricks लेके आई हूँ, जिसे देखने के बाद आपके मुश्किल काम है वो आसान हो जाएँगे। साथ ही कुछ ऐसे काम भी होते हैं जो गर्मियों को लेकर हमारे काम बिगड़ जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं। उनको हम बिना फ्रिज के, बिना एक पैसा खर्च किए कैसे सही कर सकते हैं, वो भी घर में। तो चलिए बिना देर की वीडियो शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। तो यहाँ देखिए, हमारा पहला टिप्स होगा किचन को ही लेकर। तो देखिए, जब भी हम पनीर मंगवाते हैं तो कभी-कभार ऐसा होता है कि हम दो तीन दिन इसको यूज़ नहीं कर पाते हैं और उसकी वजह से ये देखिए पॉलीथीन में पड़ा पड़ा एकदम पीला पड़ जाता है, चिकना हो जाता है और जिसकी वजह से इसका टेस्ट भी चेंज हो जाता है। तो इसको हम घर पे ही कैसे सही करें, कैसे इसको फ्रेश बनाएं, तो इसके लिए मैं एक बहुत ही यूज़फुल यहाँ पे टिप शेयर कर रही हूँ। तो करना क्या है कि देखिए, पहले आप जब भी पनीर को लेके आए तो पॉलीथीन में पनीर को बिल्कुल भी ना रखें, क्योंकि पॉलीथीन में एकदम बंद की वजह से ये ख़राब हो जाता है। आप जब भी पनीर लाए तो उसको निकाल के और एक बर्तन में थोड़ा पानी डाल के पनीर को रखिएगा और फ्रीजर में आप डीप जो फ्रीजर होता है उसी में रखना है आपको। इससे पनीर बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है, चाहे आप दस दिन भी रख दें पनीर को, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। अब देखिए होता क्या है, जिनके पास फ्रिज नहीं होता है तो उनको ये दिक्कत आती है। तो हम क्या करेंगे, इस पनीर को पहले अच्छे से धोएंगे। धोने के बाद हमें दूसरा पानी इसमें फिर से डालना है और उसके बाद में हमें लेना है सिरका। वाइट जो सिरका होता है वो आप यहाँ पे ले लीजिए। अब देखिए इसको थोड़ा सा ढक्कन में डाल के फिर आपको यहाँ पे डाल देना है। आप देखोगे कि जो पनीर ख़राब हो चुका था उसका जो टेस्ट चला गया था वो एकदम फ्रेश और एकदम स्वाद हो जाता है। बहुत ही यूज़फुल टिप्स है फ्रेंड्स, इस तरह से आप पनीर को फ्रेश बना सकते हो बिना फ्रिज के। तो अगर आपको ये तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें। आप देख सकते हो, देखिए पहले ये कितना पीला पीला था, अब ये देखिए कितना वाइट हो चुका है। तो ज़रूर आपको ये तरीका पसंद आया होगा। तो चलिए देख लेते हैं हमारा अगला यूज़फुल टिप्स। यहाँ देखिए मैंने लिया है खीरा। तो खीरे को हमें आधा कट कर लेना है। अब देखिए हम इसको करेंगे कद्दूकस। यहाँ मैं कद्दूकस कर रही हूँ, तब तक अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे और वीडियो आप कहाँ से देख रहे हो ये भी मुझे कमेंट करिएगा, ताकि मुझे खुशी हो कि मेरी वीडियो कहाँ कहाँ तक पहुँच रही है। वीडियो को एंड तक देखना है, तभी आपको जो यूज़फुल टिप्स है वो देखने को मिलेंगे। तो अब देखिए हमने यहाँ पे कद्दूकस कर लिया है और इसका देखिए छिलका अलग हो चुका है। तो चलिए इस छिलके को तो हम फेंक देते हैं। अब हमें इसका यूज़ कैसे करना है, तो देखिए फ्रेंड्स अभी गर्मियाँ बहुत ज़्यादा आ चुकी है और गर्मियों में हमें बहुत सी दिक्कत होती है, जैसे कि हमारी आंखों में जलन होना, खुजली आना, सूजन आना, बहुत सी ऐसी दिक्कत होती है, एलर्जी होना। तो ये सारे ही जड़ को ख़त्म करता है। इस तरह के जो रोग होते हैं आंखों की प्रॉब्लम को वो पूरा ख़त्म करता है। तो इसको करना क्या है कि पहले आप देखिए इसको छान लीजिए, लेकिन पूरा आपको इसका जूस नहीं निकालना है।
इस जूस का भी हम यूज़ करेंगे, वो मैं आगे वीडियो में बताऊंगी, दूसरी वीडियो में आप ज़रूर से देखिएगा। और यहाँ देखिए ये जो पल है इसको हम छान लेते हैं। यहाँ मैं देखिए एकदम इसका पूरा जूस नहीं निकाल रही हूँ, थोड़ा इसी में हमें इसको छोड़ देना है। तो चलिए अब हम इसका यूज़ कैसे करेंगे, तो इस जूस को हम रख देते हैं साइड में। तो अब देखिए ये जो पल है इसको हम कैसे यूज़ करेंगे, आपको क्या करना है, ये आपको निकाल लेना है और दो अलग-अलग हिस्सों में कर लेना है। करने के बाद देखिए अब हमें अगर हमारी आंखों में जलन हो रही है या फिर डार्क सर्कल हो चुके हैं, उसके लिए भी ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है। तो अब देखिए दो मैंने अलग-अलग स्टिकियों में इसको बना लिया है। आपको देखिए इसको कैसे रखना है आंखों के ऊपर, जब भी आप पूरा काम निपटा ले, आप चाहे तो रात के टाइम भी इसको यूज़ कर सकते हो या फिर आप सुबह के टाइम में भी इसको यूज़ कर सकते हो, क्योंकि रात में भी बहुत ज़्यादा जलन होती है आंखों में, खुजली आना, रात भर हम फ़ोन देखते रहते हैं दिन भर, तो उसकी वजह से भी हमारी आंखों में प्रॉब्लम आती है, तो उसी प्रॉब्लम को भी ये दूर करता है। तो अब देखिए आपको इस तरह से आंखों के ऊपर रख लेना है, एक डेढ़ घंटे तक आपको इसी आंखों पे रखोगे तो आप देखोगे कि इतना आपको आराम मिलता है और जो भी दिक्कत होती है वो जड़ से ख़त्म हो जाती है। सप्ते में आप दो तीन बार ज़रूर इसको ट्राई करिएगा। अगला मेरा टिप होगा, देखिए हमारे पास किचन में इस तरह के जो किसर होते हैं जो हम किसते हैं, आलू को मथते हैं, तो ये ऐसे ही पड़े होते हैं। कभी-कभार हम इसको यूज़ करते हैं और कभी-कभार हमारे पास एक्स्ट्रा में रहते हैं, तो उसको हम बहुत ही बढ़िया तरीके से यूज़ कर सकते हैं। देखिए किचन में हमारे बहुत से बर्तन होते हैं, चम्मच होते हैं, तो हम क्या करते हैं, चम्मच अगर बड़े बर्तनों में रख देते हैं तो वो मिलते नहीं हैं। तो आप देखिए इसमें ये डाल के रख लीजिए, एक छोटा सा स्टैंड आपका बन जाएगा और चम्मच भी एक साइड में रहेगी। आप किचन में कहीं पर भी इसको हैंग कर सकते हो और देखिए बहुत ही बढ़िया लगता है देखने में। बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि हमने ये केसर में लगाया है, ऐसा लगता है कि ये चम्मच का ही स्टैंड है। तो आप इस तरह से आसानी से इसको निकाल सकते हो, फिर से ये चम्मच को देखिए लगा सकते हो। आपको ये तरीका कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगला मेरा टिप बहुत ही यूज़फुल है। देखिए कभी कभार क्या होता है कि बच्चे अपने शर्ट पे पेन चला देते हैं और फिर वो निकलता ही नहीं है। जैसे कि वेनसडे को, सैटरडे को उनकी वाइट ड्रेस होती है, वो वाइट ड्रेस में अक्सर बच्चे पेन पेंसिल ये चला के लाते ही है और फिर उन्हें साफ़ करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो चलिए आज मैं आपको एक छोटा सा तरीका बताती हूँ। यहाँ आप देख सकते हो मैंने पेन को अच्छे से चलाया दिया है ताकि आप समझ पाएँ और आपको ऐसा लगे कि ये हो सकता है। अब देखिए यहाँ मैंने न्यूज़पेपर लिया है ताकि हम जो भी लगाएंगे वो सोख ले। तो इसी के हिसाब से आपको कोई पेपर लेना है या टिश्यू पेपर आप ले सकते हो या फिर कोई पुराना कपड़ा भी आप ले सकते हो। अब देखिए आपको क्या करना है कि थोड़ा सा डालना है इसके ऊपर डेटॉल। डेटॉल डालने के बाद एक बार तो ये फिर से ये फैल जाएगा। कोई भी पुराना ब्रश आप ले लीजिए और इस तरह से आपको करना है। तो इससे देखिए आप देखोगे कि ये तो पूरा फैल गया है। आपको यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं घबराना है।
जब आप इस तरह से करोगे तो ये जो इंक होती है, हमने जो पेन चलाया है, वो क्या है कि छूटने लगती है तो उसकी वजह से ये पूरा फैल जाता है। अब देखिए हमें इसको धो लेना है, लेकिन मैं दूसरी जगह पे जाके नहीं धोऊंगी, इसी वीडियो में आपके सामने ही दूँगी। तो देखिए आपको क्या करना है कि मैंने यहाँ पे पानी डाल लिया है और डालते ही देखिए आप देख पा रहे हो कि जो भी इसमें इंक लगा हुआ है वो सारा ही छूट चुका है। तो इस तरह से हम क्या है कि पेन की इंक को निकाल सकते हैं। अब देखिए अगर थोड़ा बहुत रह चुका है तो हम इस पे लगाएंगे कोलगेट और कोलगेट से हम थोड़ा हल्का हल्का ब्रश इसके ऊपर और रफ करेंगे तो इससे जो भी ये है इंक वो सारा ही निकल जाता है। तो इससे देखिए हमारे कपड़ा है चाहे नया हो या पुराना वो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। हम ज़्यादा रगड़ रगड़ के धोते हैं तो उसके रुए आने लगते हैं और कपड़ा भी क्या है ख़राब हो जाता है। तो इस सिचुएशन में आप ये तरीका ज़रूर अपनाइएगा, आपको ज़रूर हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। यहाँ देखिए मैंने अच्छे से इसको धो लिया है। तो चलिए अब मैं आपको इसको फैला के दिखाती हूँ। और फ्रेंड्स कईयों को ऐसा होता है कि जो इंक लगाई थी वो रुमाल यहाँ पे नहीं है, दूसरी रुमाल ला के रख दी है। आप पहले वीडियो में जो मैंने यहाँ पे इंक लगाई थी वहाँ पर आप जाके देख सकते हो। और देखिए इसमें थोड़ा बहुत अभी भी कलर दिख रहा है, तो मैंने अच्छे से इसको पूरा साफ़ नहीं किया है ताकि क्या है कि आपको यकीन हो जाए। आप देख सकते हो फ्रेंड्स बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगता है कि इससे गया नहीं है, परफेक्ट तरीके से ये चला जाता है इंक। और इस तरह से आप यूज़ ज़रूर करिएगा। तो आपको ये तरीका कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए देख लेते हैं हमारा अगला यूज़फुल टिप्स। तो यहाँ देखिए फ्रीजर में जो ये कील लगे होते हैं, कील में जंग लग जाता है और जंग पूरा देखिए फ्रीजर में फैल जाता है, उसकी वजह से फ्रीजर बहुत ज़्यादा गंदा लगता है। तो इसके लिए हमें चाहिए होगी ट्रांसपेरेंट नेल पेंट। और आप देखिए थोड़ा सा कील के ऊपर यहाँ पे लगा दीजिए, बिल्कुल भी क्या है कि यहाँ पे जंग नहीं लगेगा और ये इसका जो जंग है वो भी नहीं फैलेगा। बहुत यूज़फुल टिप है, ज़रूर इसको ट्राई करिएगा। तो फ्रेंड्स मैं अपनी वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। उससे पहले आप ज़रूर बता दें कि आज की वीडियो में आपको सबसे यूज़फुल टिप्स कौन सी लगी। Bye bye.